साथियों, सेक्स करना सेहत के लिए अच्छा है, सेहत फिट रहती है, बॉडी एनर्जेटिक रहती है। लेकिन कभी सोचा है कि अगर लंबे समय तक सेक्स ना करें तो क्या होगा? क्या कोई किसी तरह की बीमारी हो सकती है? क्या लंबे समय तक सेक्स ना करने से सेक्स क्षमता खत्म हो सकती है? आज की इस रिपोर्ट को बहुत ध्यान से देखिए, क्योंकि इस रिपोर्ट में ये साफ हो जाएगा कि लंबे समय तक सेक्स ना करने के क्या नुकसान हैं। ये रिपोर्ट हर किसी को देखनी बेहद ज़रूरी है। साथियों, सेक्स करने से शरीर को कई फायदे मिलते हैं। ये स्ट्रेस को कम करता है, नींद अच्छी आती है। सेक्स करने से इम्यून सिस्टम भी मजबूत होता है, इससे सर दर्द दूर होता है। ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाता है। सेक्स करने से पुरुषों के शरीर से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन रिलीज होने से न केवल उन्हें अच्छा फील होता है, बल्कि इससे मसल्स और हड्डियों को भी मजबूती मिलती है। इससे आपके मूड को बेहतर बनाने में मदद मिलती है। सेक्स करने से न केवल आपके शरीर को कई फायदे मिलते हैं, बल्कि ये आपके पार्टनर के साथ आपका रिश्ता भी मजबूत बनाता है। दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि लंबे समय तक सेक्स ना करने से क्या होता है। हम जितना कम प्यार करते हैं, हमारी लाइफ उतनी ही छोटी होती है। सेक्स एक्टिविटी कम करने के कारण होमोसिस्टीन नामक अमीनो एसिड में वृद्धि होती है। इससे ब्लड वेसल्स के वॉल्स को नुकसान पहुंचता है। इससे रेड ब्लड सेल्स के नॉर्मल मूवमेंट में भी परेशानी होती है। ये स्ट्रोक और दिल के दौरे का कारण भी बनता है। सेक्स न केवल प्लेजर पाने की चीज है, बल्कि ये एक अच्छे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ज़रूरी है। इससे आपकी लाइफ ड्यूरेशन पर भी अच्छा प्रभाव पड़ता है। सेक्स ना करने से महिलाओं के जीवन में उनके सामान्य और रिप्रोडक्टिव स्वास्थ्य पर कोई खास प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन अगर पुरुष लंबे समय तक सेक्स ना करे तो इससे नपुंसकता, बांझपन और प्रोस्टेटाइटिस आदि की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही महिला सेक्स हार्मोन का पुरुषों की तुलना में इम्यून सिस्टम पर अधिक प्रभाव पड़ता है। इस वजह से इम्यूनोडेफिशिएंसी की समस्या हो सकती है। ऐसा खासकर तब होता है जब महिलाएं अनियमित पीरियड्स की समस्या से जूझ रही हों। सेक्स करने से सेरोटोनिन निकलता है। ये एक खुशी वाला हार्मोन है। ये पुरुषों और महिलाओं की इम्यून सिस्टम के लिए फायदेमंद है। साथियों, कुछ रिसर्च का यह भी मानना है कि सेक्स न करने से इम्यून सिस्टम कमजोर होता है। इससे प्रोस्टेट कैंसर होने का खतरा अधिक रहता है। नियमित सेक्स करने वालों की तुलना में सेक्स ना करने वालों को प्रोस्टेट कैंसर होने की संभावना बहुत अधिक होती है। रिसर्च ये भी कहती है कि सेक्स ना करने वाले लोगों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन होने का खतरा ज़्यादा रहता है। नियमित रूप से सेक्स करने से पेनाइल मसल्स मजबूत होती है। महिलाएं मिड लाइफ में अधिक सेक्स नहीं करती हैं, उन्हें मेनोपॉज होने की संभावना ज़्यादा होती है। दोस्तों, अगर सेक्स करने के इतने फायदे हैं तो आपको अपने पार्टनर के साथ समय पर सेक्स ज़रूर करना चाहिए।
ये आपके और आपके पार्टनर दोनों की सेहत के लिए सही है। साथियों, अगर आप लंबे समय तक सेक्स नहीं करेंगे तो इससे क्या परेशानियां हो सकती हैं, ये हमने आपको बता दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, काम की लगी हो, तो इस वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Medically Speaking को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।